नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका और एक नए वीडियो में। तो आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसी जॉब के बारे में जिसे आप अगर करते हैं तो एक अच्छी इनकम के साथ साथ आप अपना फ्यूचर भी बेहतर कर सकते हैं। तो यह जॉब NABARD यानी National Bank for Agriculture and Rural Development से रिलेटेड होने वाली है। यह जॉब उन स्टूडेंट के लिए निकाली गई है जो 10th पास हो चुके हैं और गवर्नमेंट जॉब करना चाहते हैं, जिसमें कि आपके लिए टोटल 108 वैकेंसीज अवेलेबल होंगी। आगे विस्तार से हर एक चीज़ के बारे में आपको जानने को मिलेगा, तो बने रहिए हमारे साथ वीडियो में। तो हम आगे देखते हैं क्या-क्या रहने वाला है इसके अंडर में। तो यहाँ पे सबसे पहले टेबल ऑफ कंटेंट में आ जाता है, जो कि इसमें वो चीज़ें जो हम डिटेल में जानने वाले हैं। तो सबसे पहले नंबर पे है एक ओवरव्यू, जो कि इसमें जो भी टॉप ये टॉपिक है इसका एक ओवरव्यू बताया जाएगा कि इसमें ओवरऑल क्या-क्या रहने वाला है। तो और सेकंड पे है ये इंपॉर्टेंट डेट, कुछ इंपॉर्टेंट डेट बताई जाएंगी, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बताया जाएगा, कौन-कौन एलिजिबल है और कौन-कौन नहीं है। और फोर्थ नंबर पे है एप्लीकेशन फ़ी, तो फ़ी क्या-क्या रहने वाली है वो भी बताया जाएगा। और इसमें टोटल पोस्ट जो कि पहले आपको बता दिया 108 हैं। आगे इसमें बात की जाए तो pay scale and benefits, selection process और कैसे अप्लाई करना है, how to apply, और कुछ टिप्स भी दी गई हैं, कंक्लूजन है और कुछ लिंक्स हैं जो कि आपको बता दी जाएगी। तो आगे हम ओवरव्यू में देख लेते हैं कि जो ये NABARD में सेक्शन सी में आता है, NABARD के सेक्शन सी में ये वाली पोस्ट है जो आप देख सकते हैं ग्रुप सी, और इस पोस्ट का नाम है Office Attendant. तो हम आगे जो कुछ इम्पोर्टेंट डेट दी गई हैं उसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो जो कि एप्लीकेशन स्टार्ट डेट है 2 अक्टूबर और एंड डेट है यहाँ पे 21 अक्टूबर, और 21 अक्टूबर तक ही आपकी पेमेंट की लास्ट डेट होगी। तो आप ये तो ये इम्पोर्टेंट तो आप इसको नोट करके रखिएगा और इसको भूलिएगा नहीं। और जो एग्ज़ाम डेट है वो इसकी मेन वेबसाइट पे सेट हो जाए, मतलब शेड्यूल हो जाएगी, तो आप वहाँ से चेक कर सकते हैं। और जो इसका एलिजिबल क्राइटेरिया है वो अब आप डिस्कस करते हैं, जो कि एजुकेशन क्वालिफिकेशन। तो इसमें पहला पॉइंट है candidate must have pass the class tenth matriculation exam from recognised board in India. तो इसका मतलब है कि आपको Class 10th क्लियर होनी चाहिए आपकी और एक रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड से इंडिया में। और इसका सेकंड पॉइंट कह रहा है कि no higher qualification is necessary but possessing a valid matriculation certificate is mandatory for consideration. तो इसमें हायर क्वालिफिकेशन नहीं चाहिए, चाहिए इसकी ज़रूरत नहीं है। तो इसमें बट आपको एक जो वैलिड मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट है वो आपको चाहिए ही चाहिए।
और जो यहाँ पे एज लिमिट की बात की जाए तो यहाँ पे मिनिमम एज आपकी रहनी चाहिए अट्ठारह और जो मैक्सिमम एज है वो रहनी चाहिए थर्टी, मतलब अट्ठारह से तीस के बीच में आप यहाँ पे होने चाहिए। और जो एज रिलैक्सेशन है तो यहाँ पे मैं बता देता हूँ, candidate belonging to reserved category such as S C, S T and P H are eligible for exam relaxation as per the government rules and regulation. The specific details of age relaxation will be provided in the official notification. तो ये भी जो भी एज रिलैक्सेशन से जो भी एज रिलैक्सेशन आपको मिलेगा तो वो भी Official Website पे आपको नोटिफाई कर दिया जाएगा। और जो यहाँ पे नेशनलिटी आपकी आप इन, मतलब इंडिया से ही होने चाहिए, इंडिया के बाहर का ये जॉब के लिए एलिजिबल नहीं हो पाएगा। और एप्लीकेशन फ़ी की बात की जाए तो वो रहने जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए रहने वाली है चार सौ पचास। ये यहाँ पे ओवरलैप हो रखा है तो आप देख सकते हैं यहाँ पे, अगर आप जूम करने पे दिख जाएगा। तो यहाँ पे चार सौ पचास जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस वालों के लिए रहने वाली है। और एससी, एसटी और पीएच के लिए आप यहाँ पे रहने रहने वाली है ओनली फिफ्टी रुपीज़। और जो आप ये पेमेंट रहने वाली है जो आप पे कर सकते हैं उसका मोड ऑनलाइन रहेगा, तो आप डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या नेट बैंकिंग की जिससे भी आपको सही लगे कि उससे आप पे कर सकते हैं। तो अब यहाँ पे वैकेंसी डिटेल की बात की जाए तो अब यहाँ पे मैंने आपको पोस्ट नेम तो बता दिया था, Office Attendant ये पोस्ट रहेगी और टोटल पोस्ट एक सौ आठ हैं। और जो एलिजिबिलिटी है ये भी आपको बता दिया गया है कि 10th Pass होना चाहिए कम से कम। तो अब बात करते हैं पे स्केल एंड benefits की। तो यहाँ पे अभी एग्जैक्ट सैलरी डिटेल्स यहाँ पे अभी रिलीज़ नहीं हुई है, तो Official Website पर कुछ टाइम में वो भी रिलीज़ हो जाएगी। बट यहाँ पे इन्होंने Office Attendant की एक रेंज बताई हुई है सैलरी की, जो कि है बीस हज़ार से पच्चीस हज़ार पर मंथ। उसके साथ साथ यहाँ पे ये डीए प्रोवाइड करते हैं, एचआरए प्रोवाइड करते हैं और साथ ही साथ मेडिकल भी, मेडिकल बेनिफिट भी प्रोवाइड करते हैं। और इसके साथ एडिशनल पर्क्स होते हैं जैसे कि जॉब सिक्योरिटी इनको दी, दी जाती है, पेंशन benefits रहते हैं और भी काफ़ी चीज़ें यहाँ पे इनको दी जाती है। तो यहाँ पे अब बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसेस की। तो यहाँ पे मेन यहाँ पे दो स्टेजेस रहेंगे। पहला रहेगा कि यहाँ पे एक आपका रिटन एग्ज़ाम होगा और जिस इसमें पे यहाँ पे पहले बताया हुआ है कि अभी जो एग्ज़ाम पैटर्न रहेगा, जैसे यहाँ पे देखिए आप, जो यहाँ पे एग्ज़ाम पैटर्न रहेगा और जो सिलेबस रहेगा वो अभी कुछ टाइम में प्रोवाइड हो जाएगा Official Website पे, तो वहाँ पे भी आप अपडेट रहिएगा। और यहाँ पे ये चार सब्जेक्ट रहेंगे आपके। पहला सब्जेक्ट रहेगा जनरल अवेयरनेस, सेकंड है आपका इंग्लिश लैंग्वेज, थर्ड है numerical ability and fourth is reasoning.
और यहाँ पे यहाँ ये भी बताया हुआ है कि जो अभी आपका एग्ज़ाम होगा, ये जो भी एग्ज़ाम होगा आपका, इसमें थोड़ी बहुत डिफ़िकल्टीज रहेंगी, ईजी पेपर नहीं आने वाला है, तो आप अच्छे से तैयारी कीजिएगा। तो अगला स्टेज यहाँ पे रहने वाला है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। तो इसमें वही कैंडिडेट जा पाएगा जिसने रिटन एग्जामिनेशन क्लियर किया गया, किया होगा और यहाँ पे उसको डॉक्यूमेंट वेरीफाई करने के लिए बुलाया जाएगा, जिसमें कि उसके सारे नेसेसरी डॉक्यूमेंट्स इंक्लूडिंग जो भी उसके एजुकेशनल सर्टिफिकेट होंगे या फिर आईडी प्रूफ, कैटेगरी सर्टिफिकेट, जो भी का, कास्ट का होगा वो सर्टिफिकेट के लिए वो वेरीफाई होगा। और यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि आपके सारे जो डॉक्यूमेंट हैं वो सारे के सारे वैलिड हों, वरना वहाँ पे आपको डिस्क्वालीफाई भी किया जा सकता है। अब बात करते हैं उन कैंडिडेट्स की जो ये फॉर्म फिल करना चाहते हैं। तो पहले यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप बताया हुआ है हर एक कैसे क्या क्या करना है, तो चलिए यहाँ जानते हैं कैसे कैसे करते हैं। तो पहला है यहाँ पे विजिट द official website. तो इनकी Official Website है, यहाँ पे मेंशन की गई हुई है, ये यहाँ पे वेबसाइट है W W W dot NABARD dot O R G. तो यहाँ पे आपको पहले जाना है वेबसाइट पे, फिर वहाँ पे करियर्स वाले ऑप्शन पे, उस वाले सेक्शन पे जाना है, क्लिक करके फिर वहाँ पे जो भी नोटिफिकेशंस हैं वो आपको एकदम केयरफुली पढ़ लेने हैं। उसके बाद वहाँ पे रजिस्टर का ऑप्शन आ रहा होगा, तो वहाँ पे आपको रजिस्टर करना है। वहाँ पे ज़्यादा कुछ नहीं, बट आपको छोटी कुछ कुछ डिटेल भरनी पड़ेगी, जैसे ने आपका नेम हो गया, ईमेल एड्रेस, फ़ोन नंबर और थो, और थोड़ी बहुत चीज़ों और कुछ जो भी होगा वहाँ पे आपको पता चल जाएगा। इसके बाद जब आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा तो आपको एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना पड़ेगा, जिसमें कि आपको जो भी इंफॉर्मेशन होगी, डिटेल्ड इंफॉर्मेशन मांगेंगे वहाँ पे, वो सब आपको भरना पड़ेगा, तो आप उसको थोड़ा केयरफुली भरिएगा। तो वहाँ पे जैसे कि आप इस टाइप से मांगेंगे, जैसे आपकी पर्सनल डिटेल्स, सेकंड पे आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन और जो भी रेलेवेंट इंफॉर्मेशन होगी वो आपसे वहाँ पे आपसे पूछेंगे। तो उसके बाद अपलोड डॉक्यूमेंट वहाँ पे डॉक्यूमेंट करना पड़ेगा, जहाँ पे आपको जो आपकी फ़ोटोग्राफ हो गए, सिग्नेचर हो गए और जो भी इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट हैं जैसे आईडी प्रूफ जो यहाँ पे ऊपर ही बताया था आपको, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन वगैरह के इनसे इनके सर्टिफिकेट, रिपोर्ट कार्ड्स वगैरह आपको वहाँ पे अपलोड करने पड़ेंगे। और यहाँ पे सिक्स्थ स्टेप है पे द एप्लीकेशन फ़ी। तो यहाँ पे आपको एप्लीकेशन फ़ी जो भी जिस भी कैटेगरी में आप आते हैं उसके हिसाब से आपसे मांगेंगे, तो वो आपको ऑनलाइन फ़ी पे कर देनी है। सेवेंथ में आता है आपका submit and take a print out. तो वहाँ पे आपको जब फ़ी सबमिट कर हो जाएगी तो वहाँ पे आपको डाउनलोड करने का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। और हाँ गाइस, अगर आपको किसी भी चीज़ में कोई इशू आ रहा है, कोई प्रॉब्लम आ रही है, तो आप हमारी वेबसाइट हिंदी में विकी पर विज़िट कर सकते हैं और वहाँ पे आपको और भी जॉब्स के अपडेट टाइम टू टाइम मिलते रहते हैं, तो आप वहाँ पे एक बार ज़रूर से ज़रूर विज़िट करें। और आपको और भी फास्ट इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप हमारा WhatsApp Channel जो कि हमारे चैनल के बायो में है वो ज्वाइन कर सकते हैं।
अब बात करते हैं कुछ टिप्स की जो कि आपके लिए इम्पोर्टेंट रहने वाली है इस एग्ज़ाम से रिलेटेड। तो इसमें फर्स्ट टिप है नो योर सिलेबस। तो आपको अपना सिलेबस पता होना चाहिए और आप इसको Official Website पे जाके चेक कर सकते हैं। सेकंड टिप रहने वाली है प्रैक्टिस प्रीवियस पेपर। तो आप प्रीवियस पेपर ट्राई कर सकते हैं, प्रैक्टिस कर सकते हैं, जिससे कि आपको एक आइडिया लग जाएगा कि कितना आप कितने टाइम में पेपर सॉल्व कर पा रहे हैं। तो इस इसके लिए आप एक और चीज़ कर सकते हैं, जिससे आपका नेक्स्ट डे पे टाइम मैनेजमेंट वो भी होता रहेगा। तो आपको कोई भी पेपर उठा लेना है और आपको साइड में टाइम सेट कर लेना है, जितने भी टाइम का पेपर होगा, और आपको जब तक टाइम ख़त्म हो जाए तब तक पेपर आपको प्रैक्टिस करना है। तो इससे आपकी टाइम मैनेजमेंट भी होगा, आपको पता चलेगा कि आपको कितनी और मेहनत करनी है, कितनी और आपको स्पीड चाहिए पेपर के लिए। और नेक्स्ट टिप हो आपके लिए है स्टे अपडेटेड। तो आपको और टाइम टू टाइम जो भी Official Website है NABARD की, वहाँ पे विजिट करते रहना है। Notification आता है, कोई मैसेज आता है तो आपको वहाँ पे उसको पढ़ते रहना है, अपडेटेड रहना है, जिससे कि आपको आगे कोई चेंजेस हो, अगर कोई चेंजेस होते हैं तो आपको उसका पता लग जाए, या कोई इंपॉर्टेंट न्यूज़ आती है वो आपको पता लगे। और लास्ट यहाँ पे स्टे काम एंड कॉन्फिडेंट। तो आपको जो भी प्रोसेस है ये एकदम शांति से करना है आपको, और कॉन्फिडेंस रहना है, आपको पॉजिटिव एटीट्यूड बना के रखना है, पॉजिटिव एनर्जी बना के रखनी है, जिससे कि आपको थोड़ी हेल्प मिलेगी। अब यहाँ पे अगली आगे बात की जाए तो यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट लिंक्स हैं और कुछ ऑफिशियल वेबसाइट्स हैं जो कि NABARD की Official Website और लिंक की है, तो आप यहाँ से विजिट कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी इंफॉर्मेटिव लगी हो, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो एक, एक लाइक और एक सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।